फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी बुक flamingo से प्रोज में सेकंड चैप्टर lost spring की स्टडी करेंगे, जिसको Aness Jung ने लिखा है। इस चैप्टर में राइटर Aness Jung हमें टू स्टोरीज बताती हैं। पहली स्टोरी है sometimes I find a rupee in the garbage और सेकेंड स्टोरी है I want to drive a car. पहली स्टोरी है साहिब की, जो एक रेग पिकर है, और दूसरी स्टोरी है मुकेश की, जो एक बैंगल बनाने वाले का बेटा है। राइटर इन दोनों स्टोरीज़ में स्प्रिंग यानी चाइल्डहुड को खोने की बात करती हैं। फ्रेंड्स, आइए पहली स्टोरी की स्टडी करते हैं। राइटर Aness Jung साहब से पूछती हैं, तुम ये क्यों करते हो जो उन्हें एवरी मॉर्निंग उनके पड़ोसी के कूड़ा फेंकने की जगह पर धन ढूंढता मिल जाता है। साहब ने अपना घर बहुत पहले छोड़ दिया। ढाका के हरे भरे खेतों में स्थित अपने घर की उसे दूर तक कोई याद नहीं है। उसकी माँ उसे बताती है कि बड़े-बड़े तूफान आते थे और उनके खेतों और घरों को बहा ले जाते थे। इसी वजह से उन्होंने उस शहर यानी ढाका को छोड़ दिया और धन की तलाश में इस बड़े शहर में आ गए जहां वे अब रहता है। साहिब कहता है, मेरे पास करने को इसके अलावा और कुछ नहीं है। मैं बड़ी ही चालाकी से उससे कहती हूँ स्कूल जाया करो, मगर मैंने फ़ौरन ही ये महसूस किया कि मेरी सलाह कितनी खोखली लगी होगी। वह कहता है, मेरे पड़ोस में कोई स्कूल नहीं है, जब कोई स्कूल बनाएगा तब जाऊंगा। अगर मैं स्कूल शुरू करूं तो क्या तुम आओगे? मैं थोड़े मजाक भरे अंदाज में पूछती हूँ। हाँ, वे खुलकर मुस्कुराते हुए कहता है। मैं कुछ ही दिन बाद देखती हूँ कि वे मेरे पास दौड़कर आता है, क्या आपका स्कूल तैयार हो गया है? जो मैं हकीकत में पूरा करना ही नहीं चाहती थी। ऐसे प्रॉमिस करने की वजह से शर्म से भरी मैं कहती हूँ, स्कूल बनने में काफ़ी समय लगता है, मगर मेरे जैसे प्रॉमिस उसके फीके संसार के हर एक कोने में पड़े हैं। उसे महीनों जानने के बाद मैं उससे नाम पूछती हूँ। वे ऐलान करता है, साहिब आलम। वे नहीं जानता कि उसके नाम का मतलब क्या है। अगर उसे इसका मतलब दुनिया का मालिक होना पता लग जाए तो उसे इस नाम पर यकीन करना मुश्किल हो जाए। अपने नाम के मतलब से अनजान वे अपने फ्रेंड्स के साथ गलियों में घूमता रहता है, जो नंगे पैर वाले लड़कों की ऐसी फ़ौज है जो सुबह के बर्ड्स की तरह दिखाई पड़ते हैं और दोपहर में गायब हो जाते हैं। महीनों से मिलने की वजह से मैं उनमें से हर एक को जानने लगी हूँ। मैं उनमें से एक से पूछती हूँ, तुमने चप्पलें क्यों नहीं पहन रखी हैं? वह सीधा सा जवाब देता है, मेरी माँ ने उन्हें ताक से नीचे नहीं उतारा है।
उनमें से दूसरा लड़का कहता है, जिसने बेमेल जूते पहन रखे हैं, वे उतार भी दे तो वे उन्हें फेंक देगा। जब मैं इस बेमेल जूतों पर कमेंट करती हूँ तो वे अपने पैरों को इधर उधर घसीटता है और कुछ नहीं कहता है। एक तीसरा लड़का जिसके पास जीवन में कभी जूते नहीं रहे होंगे, वे कहता है, मुझे जूते चाहिए। देश भर में घूमते हुए मैंने शहरों में व गाँवों की सड़कों पर बच्चों को नंगे पैर घूमते देखा है। ये पैसों की कमी की वजह से नहीं है, बल्कि नंगे पैर रहना एक रिवाज है। ये नंगे पैर रहने की वजह को प्रूफ करने के लिए एक सफाई है। मैं हैरान हूँ कि क्या लगातार बनी रहने वाली गरीबी को छुपाने के लिए ये एक बहाना नहीं है। मुझे एक कहानी याद आती है जो उडुपी के एक आदमी ने एक बार मुझे सुनाई थी। जब वह लड़का था तब वह स्कूल जाते वक्त एक पुराने मंदिर के पास से गुजरा करता था, जहां उसके पिता पुजारी थे। वे थोड़ी देर मंदिर पर ठहरता और एक जोड़ी जूतों के लिए प्रार्थना करता था। तीस साल बाद मैं उसके कस्बे और मंदिर गई जो अब उजाड़ के इम्पैक्ट में डूबा हुआ था। पिछवाड़े में जहां नया पुजारी रहता था, लाल और सफ़ेद प्लास्टिक की चेयर्स थीं। ग्रे कलर की ड्रेस में मोजे और जूते पहने हुए एक छोटा लड़का हांफता हुआ आया और अपना बैग फोल्डिंग पलंग पर पटक दिया। लड़के की ओर देखते हुए मुझे वे प्रार्थना याद आई जो एक दूसरे लड़के ने उस समय देवी से की थी, जब उसे फाइनली एक जोड़ी जूते मिल गए थे। मैं इन्हें कभी नहीं खोऊं। देवी ने उसकी प्रार्थना कबूल कर ली थी। अब पुजारी के बेटे की तरह छोटे लड़के ने जूते पहन रखे थे, मगर मेरे पड़ोस में कूड़ा करकट बीनने वालों की तरह दूसरे बहुत से लड़के बिना जूतों के रहते हैं। नंगे पाँव कूड़ा बीनने वालों में से मेरा एक जान पहचान का मुझे सीमापुरी ले जाता है, एक जगह जो दिल्ली की सीमा पर है लेकिन दूसरी वजह से दिल्ली से मीलों दूर है। यहाँ रहने वाले गैरकानूनी लोग हैं जो सन 1971 में बांग्लादेश से आए थे। साहिब का परिवार उन्हीं में से एक है। सीमापुरी उस समय बंजर था, ये अब भी है, मगर अब ये खाली नहीं है। टीन और तिरपाल के बिना पानी की निकासी वाले कच्चे घरों में दस हज़ार कूड़ा बीनने वाले रहते हैं। वे तीस सालों से भी ज़्यादा समय से बिना पहचान और बिना परमिट के रह रहे हैं, मगर उनके पास राशन कार्ड है जिससे उनके नाम वोटर लिस्ट में शामिल हो जाते हैं और जिससे वे अनाज खरीद पाते हैं। जीने के लिए पहचान के मुकाबले खाना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर दिन के आखिर में हम अपने परिवार को फूड दे सकें और बिना पेट दर्द के सो सकें तो हम उन खेतों के मुकाबले यहाँ रहना ज़्यादा पसंद करेंगे जिन्होंने हमको कोई अनाज नहीं दिया। ऐसी फटी हुई साड़ियाँ पहने लेडीज़ का एक ग्रुप कहता है, जब मैं उनसे पूछती हूँ कि उन्होंने अपने हरे भरे खेतों और नदियों के सुंदर देश को क्यों छोड़ दिया, उन्हें जहाँ भी खाना मिल जाता है वे वहीं अपने तंबू गाड़ लेते हैं, जो उनके लिए वक्ती तौर के लिए घर बन जाते हैं। बच्चे इन्हीं में तो बड़े होते हैं और उनके जीवन के साझेदार बनते हैं। और सीमापुरी में जीवन का मतलब होता है कूड़ा बीनना। सालों से इसने एक ललित कला का रूप ले लिया है। कूड़ा इनके लिए सोना है, ये उनकी रोज़ी रोटी है। उनके सिरों पर छत भले ही एक टपकती हुई क्यों ना हो, मगर एक बच्चे के लिए ये छत इससे भी कहीं ज़्यादा है। कभी कभी मुझे एक रुपया मिल जाता है, यहाँ तक कि दस रुपये का नोट भी कभी कभी मिल जाता है। साहब कहता है, उसकी आंखें चमक उठती हैं। जब कूड़े में आपको एक चांदी का सिक्का मिल सकता है तो आप ढूंढना बंद नहीं करते, क्योंकि ज़्यादा पाने की उम्मीद बनी रहती है। ऐसा लगता है कि बच्चों के लिए कूड़े का मतलब उनके पेरेंट्स के मतलब से अलग होता है। बच्चों के लिए ये हैरत से लिपटी हुई चीज़ है और बड़े बूढ़े लोगों के लिए ये कूड़ा ज़िंदा रहने का ज़रिया होता है। सर्दी की एक सुबह मैं साहिब को पास के क्लब के बाउंड्री लगे दरवाजे के नज़दीक खड़े हुए देखती हूँ, जहाँ से वे वाइट ड्रेस पहने दो लोगों को टेनिस खेलते हुए ध्यान से देख रहा है। मुझे ये खेल पसंद है, वे गुनगुनाता है और इस बाड़े के पीछे से खड़ा होकर देखकर ही सेटिस्फाइज है। वे कहता है, जब कोई आसपास नहीं होता है तो मैं अंदर चला जाता हूँ। गेटकीपर मुझे झूले पर झूलने देता है। साहिब ने भी टेनिस खेलने वाले जूते पहन रखे हैं, जो उसकी रंग उड़ी शर्ट और नेकर पर अजीब लग रहे हैं। किसी ने ये मुझे दिए थे, वे कहता है। ये साफ है कि ये किसी अमीर लड़के के यूज़ हुए जूते हैं, जिसने शायद उनमें से एक में छेद होने की वजह से इन्हें पहनने से इनकार कर दिया। मगर ये साहिब को कोई परेशानी नहीं देते हैं। ऐसे किसी इंसान के लिए जो नंगे पैर घूमा हो, छेद वाले जूते भी सपने के सच होने से कम नहीं हैं, मगर वे खेल जिसे वे इतने ध्यान से देख रहा है उसकी पहुंच से बाहर है। आज सुबह साहेब दूध की दुकान पर जा रहा है। उसके हाथ में स्टील का एक कनस्तर है। मैं इस सड़क पर आगे एक चाय की दुकान में काम करता हूँ। दूर इशारा करते हुए वे कहता है, मुझे आठ सौ रुपये और सभी वक्त का खाना मिलता है।
क्या उसे काम पसंद है? मैं पूछती हूँ। मैं देखती हूँ उसके चेहरे की बेफिक्री या आज़ादी का भाव खो जाता है। स्टील का कनस्तर प्लास्टिक के उस थैले से कहीं ज़्यादा भारी लगता है, जिसे वे बड़े आराम से अपने कंधे पर ले जाया करता था। थैला उसका था, कनस्तर उस आदमी का है जो चाय की दुकान का मालिक है। साहेब अब अपना खुद का मालिक नहीं रहा है। फ्रेंड्स, अब सेकेंड स्टोरी शुरू करते हैं। I want to drive a car. मैं कार चलाना चाहता हूँ। मुकेश अपने खुद का मालिक बने रहने पर जोर देता है। मैं मोटर मैकेनिक बनूंगा, वह अनाउंस करता है। क्या तुम कारों के बारे में कुछ जानते हो? मैं पूछती हूँ। मैं कार चलाना सीख लूँगा, सीधा मेरी आंखों में देखते हुए वे कहता है। उसका सपना उसके अपनी चूड़ियों के लिए मशहूर कस्बे फिरोजाबाद की गलियों की धूल के बीच एक मरीचिका सा लगता है। फिरोजाबाद का हर दूसरा परिवार चूड़ी बनाने में लगा है। ये भारत के कांच की शेप देने वाले इंडस्ट्री का सेंटर है, जहां परिवारों ने भट्टियों के आसपास काम करते हुए, कांच तोड़ते हुए, लगता है देश की सभी औरतों के लिए चूड़ियां बनाते हुए पीढ़ियां बिता दी हैं। मुकेश का परिवार उन्हीं में से एक है। उनमें से कोई नहीं जानता कि उन जैसे बच्चों का बिना हवा, लाइट की अंधेरी गंदी कोठरी में ऊंचे तापमान वाली कांच की भट्टियों पर काम करना गैर कानूनी है, और ये कि अगर कानून लागू कर दिया जाए तो उसे और उन सभी बीस हज़ार बच्चों को गर्म भट्टियों से अलग कर दिया जाएगा, जहां वे अपने दिन के घंटों में हार्ड वर्क करते हैं और ज़्यादातर अपनी आंखों की चमक खो बैठते हैं। मुकेश जब मुझे अपने घर ले जाने की पेशकश करता है तो उसकी आंखें चमक उठती हैं। वह गर्व से कहता है कि उसका घर फिर से बनाया जा रहा है। हम कूड़े से अटी पड़ी बदबूदार गलियों से गुज़रते हैं, ऐसे गंदे घरों के करीब से गुज़रते हैं जो टूटी दीवारें, डगमगाते दरवाज़े और बिना खिड़कियों के हैं, और जिनमें इंसानों और जानवरों के परिवार एक साथ रह रहे हैं। वे ऐसे ही एक घर के दरवाजे पर रुक जाता है, लोहे के एक डगमगाते दरवाजे को ज़ोर से लात मारता है और उसे खोल देता है। हम एक अनकम्प्लीट हट में एंट्री करते हैं। उसकी सूखी घास के छप्पर वाले एक हिस्से में एक चूल्हा है जिस पर एक बड़ा बर्तन रखा है जिसमें पालक की पत्तियां आवाज़ करते हुए उबल रही हैं। ज़मीन पर एल्यूमिनियम की प्लेटें और कटी हुई सब्जियां हैं। एक वीक लेडी पूरे परिवार के लिए डिनर बना रही है। धुआं भरी आंखों से वे मुस्कुराती है। वे मुकेश के बड़े भाई की वाइफ है। उम्र में उससे ज़्यादा बड़ी नहीं है।
मगर उसे बहू के रूप में इज़्ज़त मिलने लगी है। घर की बहू के रूप में पहले ही उस पर तीन लोगों, उसका पति मुकेश और उनके पिता की ज़िम्मेदारी है। जब बूढ़ा आदमी एंट्री करता है, वे धीरे से टूटी दीवार के पीछे सरक जाती है और अपना घूंघट अपने चेहरे पर सरका लेती है, जैसे कि रिवाज है। बेटे की बहू को मेल बुज़ुर्गों के सामने अपने चेहरे पर घूंघट ज़रूर डाल लेना चाहिए। यहाँ बुज़ुर्ग एक बहुत ही गरीब चूड़ी बनाने वाला है। पहले एक दर्जी के रूप में और फिर एक चूड़ी बनाने वाले के रूप में सालों के हार्ड वर्क के बावजूद भी वे अपने घर को अच्छा करवाने में और अपने दो बेटों को स्कूल भेजने में नाकाम रहा है। वे उन्हें वही सिखा पाया है जो वे जानता था, चूड़ी बनाने की कला। ये इसका कर्म, उसकी किस्मत है। मुकेश की दादी कहती है, जिसने चूड़ियों के कांच की पॉलिश की डस्ट से अपने हस्बैंड को अंधे होते देखा है। क्या कभी ईश्वर द्वारा इस रिवाज को तोड़ा जा सकता है? उसका मतलब है चूड़ी बनाने वाले की जाति में पैदा होकर उन्होंने चूड़ियों के अलावा और कुछ नहीं देखा है। घर में, आँगन में, हर दूसरे घर में, हर दूसरे आँगन में, फिरोजाबाद की हर गली में मालाओं के रूप में चूड़ियों के गुच्छे या बंडल, धूप सी सुनहरी, धान जैसी हरी, गहरी चमकीली नीली, बैंगनी, गुलाबी, रेनबो के साथ रंगों से बनने वाले हर रंग की बिखरी हुई आंगनों में ढेरों पड़ी रहती हैं और इनको चार पहियों वाली हथ गाड़ियों पर लाद कर जवान आदमी झोपड़ियों के कस्बे की तंग गलियों में होकर धकेलते हैं और अंधेरी झोपड़पट्टियों में टिमटिमाते तेल के दीपकों की लौ की पंक्तियों के आगे लड़के और लड़कियाँ अपने पेरेंट्स के साथ रंगीन कांच के टुकड़ों को चूड़ियों के गोलदार घेरे पर जोड़ते हुए बैठे रहते हैं। उनकी आँखें बाहर की रोशनी के मुकाबले अंधेरे में ज़्यादा एडजस्टेड हैं। यही वजह है कि मैच्योर होने से पहले ही वे अपनी रोशनी खो बैठते हैं। एक छोटी लड़की सविता भद्दी गुलाबी ड्रेस पहने हुए एक बूढ़ी औरत के पास बैठकर कांच के टुकड़ों को जोड़ रही है। जब उसके हाथ किसी मशीन के चिमटे की तरह मशीन पर चलते हैं तो मैं सोचती हूँ कि क्या वे उन चूड़ियों की प्योरिटी को जानती है जिन्हें बनाने में वे मदद कर रही है। ये भारतीय लेडी के सुहाग का निशान है। ये बात उस दिन अचानक उसकी समझ में आ जाएगी जब उसका सिर लाल घूंघट से ढक दिया जाएगा, उसके हाथों में मेहंदी लगा दी जाएगी और लाल चूड़ियाँ उसकी कलाइयों में पहना दी जाएँगी। तब वे एक दुल्हन बन जाएगी। उसकी बगल वाली बूढ़ी औरत की तरह जो सालों पहले एक दुल्हन बन गई थी। आज भी उसकी कलाई में चूड़ियाँ हैं, मगर उसकी आँखों में कोई चमक नहीं है। एक वक्त पेट भर खाना भी नहीं खाया। वे ऐसी आवाज़ में कहती है जिसका मज़ा ख़त्म हो गया है। उसने अपनी पूरे जीवन में एक बार भी भरपेट भोजन का आनंद नहीं उठाया। यही मिला है उसे। लहराती दाढ़ी वाला बूढ़ा उसका हस्बैंड कहता है, मैं चूड़ियों के अलावा कुछ भी नहीं जानता। मैं परिवार के रहने के लिए सिर्फ एक मकान बना पाया हूँ। उसकी बात सुनकर कोई भी सोच सकता है कि क्या उसने वे हासिल कर लिया है जो बहुत लोगों ने पूरे जीवन में हासिल नहीं किया है। उसके सिर पर एक छत तो है। चूड़ियाँ बनाने के काम को जारी रखने के अलावा कुछ भी करने के लिए पैसे ना होने और खाने के लिए भी काफ़ी ना होने के दुख की कराहट हर घर में गूंजती है। युवा लोग अपने बुज़ुर्गों के दर्द को कॉपी करते हैं। ऐसा लगता है फिरोज़ाबाद में समय के साथ कुछ नहीं बदला। दिमाग को सुनकर देने वाली सालों की मेहनत ने पहल करने और सपने देखने की एबिलिटी को मार दिया है। आप खुद की एक सहकारी कम्युनिटी क्यों नहीं बनाते हो? मैं लोगों के एक ग्रुप से पूछती हूँ जो ऐसे दलालों की साजिश में पड़ गए हैं जिन्होंने उनके बाप और दादाओं को जाल में फंसाया था। हम संगठित हो भी जाएं तो भी किसी गैर कानूनी काम के आरोप में पुलिस द्वारा हम ही न्यायालय में घसीटे जाएंगे, पीटे जाएंगे और जेल में डाल दिए जाएंगे, वे कहते हैं। उनमें कोई नेता नहीं है, कोई ऐसा इंसान नहीं है जो उन्हें अलग ढंग से देखने में मदद कर सके। उनके बाप उतने ही थके हुए हैं जितने वे खुद हैं। वे हमेशा घुमावदार बात बोलते हैं जो गरीबी से उदासी, उदासी से लालच और लालच से बेइंसाफ़ी तक पहुंच जाती है। उनकी बात सुनकर मुझे दो अलग अलग दुनिया दिखाई देती हैं। एक तो ऐसे परिवार का जो गरीबी के जाल में फंसा है और अपनी जन्म की जाति के कलंक से दबा हुआ है। दूसरा साजिश करने वालों, बिचौलियों, पुलिस वालों, कानून को लागू करने वालों, नौकरशाहों और राजनेताओं की साजिश है। दोनों ने मिलकर बच्चे के ऊपर ऐसा बोझ लाद दिया है जिसे वे उतार नहीं सकता है। एहसास होने से पहले ही वे उसे उतनी ही नेचुरली तरीके से एक्सेप्ट कर लेता है जितने नेचुरली रूप से उसके पिता ने किया था।
कुछ हटकर करने का मतलब होगा चुनौती देना, और चुनौती देना उसकी परवरिश का पार्ट नहीं है। जब मुझे मुकेश में इसकी झलक दिखाई देती तो मुझे खुशी होती है। मैं मोटर सुधारने वाला मिस्त्री बनना चाहता हूँ, वह दोहराता है। वह किसी गैरेज में जाएगा और सीखेगा, मगर गैरेज उसके घर से बहुत दूर है। मैं पैदल जाऊंगा, वह ज़ोर देकर कहता है। क्या तुम हवाई जहाज़ उड़ाने का सपना भी देखते हो? वे एकदम चुप हो जाता है। नहीं, वे ज़मीन की ओर घूरते हुए कहता है। उसकी छोटी सी बुदबुदाहट में एक शर्मिंदगी का एहसास है जो अभी तक अफसोस में नहीं बदला है। वह उन कारों के सपने देखने से सेटिस्फाइज है जिन्हें वे अपने कस्बे की गलियों में तेज़ी से दौड़ते हुए देखता है। मुश्किल से ही कभी एरोप्लेन फिरोज़ाबाद के ऊपर से उड़ते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल ifti sir को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.